हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आज फिर आप सभी का केरियर पंड के यूटूब चैनल में आए दोस्तों आज फिर रोज की तरह अभी दो-तीन दिन बिलम रहा है लेकिन आज फिर हम लोग एक नई क्लास के साथ और एक छोटी सी क्लास के साथ और महत्पूर क्लास के पता भी है कि हम लोग पेट एक्जाम की त्यारी के लिए सारी चीज़ें तो नहीं लेकिन कुछ महत्पूर चीज़ों की चर्चा लगातार कर रहे हैं केरियर पंड के यूटूब चैनल पर हाँ यह जरूर है कि सारा स्लेवर्स तो नहीं लेकिन ज्यादातर स्लेवर्स जो परिच्छा के द्रिश्टिकोंड से सबसे जादा महत्तपूर है उसको हम लोग यहां पर लेकर आते हैं और उसी संखला में आज जो हम एक क्लास लेकर आए हैं जिस को विसे को चुना है वो भारत के भूगोल से है और पिछली वाली क्लास भारत के भूगोल की पड़ी भी ह भारत की जीले किसकी चर्चा आज हम करने वाले हैं उनका नाम है भारत की जीले तो उम्मीद है आप लोगों से कि आप लोग रोज की तरह आज फिर जुड़ गए होंगे हाला कि बिलंब हो जाता है भारत की जीले बीच-वीच में गैप हो जाता है गर्मी अधिक थी इस का सारी जीले हैं जीलो को पढ़ने के लिए आगर ठीक ठाकrada दंध वंद तेयारी करेंगे तो झीलो को ख़्यकों कई बर्गों में माटके पढ़ा बhernाता है सबसे पहले किसी भी exam की त्यारी करने के लिए भारत महत्रपूडर साल इसके श्रोस के пой तिकत परिच्छा की त्यारी जब करेंगे तो उसमें आपको जीले पढ़नी पढ़ेंगी वहाँ आपको जीले ऐसे पढ़नी पढ़नी पढ़ेंगी प्राकरतिक जीले होती है तो प्राकरतिक कुछ भारत की और कुछ विश्चु की फिर बात करेंगे प्राकरतिक की जिस्ट अपोजिट कर्तिम जीले पढ़ेंगी जैसे बांध बनाया जाता बांध के पीछे बहुत सारी जीलों का निर्मार हो जाता है जैसे बैगाई नदी से एक पानी आता है बैगाई नदी से जल आता है तो एक जील का निर्माट दच्छड वारत में हो जाता है उसका नम पेरियार जील होता है जबकि पेरियार नदी भी है ठीक है तो हम लोगों के लिए क्या है कुछ प्राक्रतिक जीले होती है और कुछ कर्तिम जीले होती है कुछ गोखुर जीले होती हैं, कुछ लेगून जीले होती हैं, कुछ खारे पानी की जीले होती हैं, कुछ मीठे पानी की जीले होती हैं, मीठे पानी की जीले होती हैं, जिस जील में पानी रुक जाता है, पानी आंगे नहीं निकल पाता है, वो खारा हो जाता है, जो जील पे पानी बाहर निकलता रहता है, उसको हम मीठे पानी की जील कहते हैं, तो इनको विस्तार से किसी व्यक्तिकत क अच्छा में पढ़ेंगे, जब किसी एक्जाम का कोई स्लेवस में, जब विस्तार से टॉपिक होगा भारत जील है, लेकिन अभी हम पैट एक्जाम की त्यारी कर र करेंगे, और कुछ बेसिक, जब मैं दस पढ़ाऊंगा, आपको पता है मेरे पढ़ाने का तरीका, जब मैं दस पढ़ाऊंगा, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें अपने आप जुड़ती चली जाएंगी, और वो जो चीज़ें हम जोडेंगे, बस वही आपको दिमाग में इस्टोर करना है, एक्जाम के समय, उन चीज़ों को रिकैप करना है, और अंसर कर देना है, तो आईए हम बात करते हैं भारत की जिरों, बात में मैप भी लगाएंगे, आपको मैप, और मैंने कहा न, आप सब लोग, यहां के आएंगी, जो भी लोग पढ़ने आते हैं, केर विस्तार नहीं करते हैं, तो कोशिश यह रही कि कम समय में ज्यादा चीज़ें हो जाएं, तो सबसे महतपूर बात करने वाले हैं, आज हम भारत की जीले, तो भारत की जीलों में, अब हम बारी बारी से जीलों का नाम लेंगे, इसको पढ़ाने का देही तरीका बेश्ट हो तो भारत की एक जील है, पहले नमबर पर जिसको हम पढ़ने वाले हैं, उस जील का नाम होता है, वूलर जील, क्या नाम होता है, वूलर जील, अब आपके जैसे ही आपने नाम सुना, वूलर जील आपके दिमाग में तरन से आगया होगा, बहुत सारे लोगों के इसका इंस देखो बेटाई, ये पारंपरिक तरीके से अगर देखें कि एक्जाम में जो जैसे पहले पेपर होते रहे, छोटे इस तरी की परिष्चाओं में सीधर सीधर आयाता है, वही अबूलर जील भारत के किस रज्ज में है, ये कोश्चन होता है, और ये कोश्चन अपने में भ जील है, जिसका नाम है भूलर जील, और खास तोर से सुन लेना कि ये भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है, और उमीद है, ये सारे लोगों को पता होगा, सबसे बड़ी मीठे, हाँ, जो लोग नए है, पहली बार जुड़े हैं, मीठे पानी की जील, वो लोग या है यहां से इस जील में कोई स्रोत रहा होगा जिस से क्या रहा होगा जल अगर इस जल का बाहर की और निकास है तो पानी का बाहर यू रहेगा बाहर निकल जाएगा तो यह पानी जो रहेगा उसको हम मीठा जल कहेंगे क्या कहेंगे यह जील जो बनेगी उसको मीठे पानी की जील कहेंगे अगर यह निकास रुख जाता है अब रुद्ध हो जाता है तो पानी यहां रुख जाएगा तो उसको हम पढ़ते हैं खारे पानी की जील यह हम उसको कहेंगे खारी जील तो भारत की जो बूलर जील है वो है सबसे बड़ी मीठे पानी की जील तो पेपर के लिए कोश्चन याद रखो पेपर के लिए कोश्चन याद रखेगा बूलर जील किस पकार की जील है तो सबसे पहली बात कैसी है प्राकृतिक जील है मैं लिखता हूँ प्राकर्तिक जील है और कैसी है पानी की जील अच्छा मैं यहाँ पर एक फैक्ट करता हूँ ध्यान से सुनना आप से पेपर में कोश्चन आ जाएगा भारत की सबसे वड़ी मीठे पानी की जील तो यह है यह बेसिक सा कोश्चन और पेपर में आता भी है लेकिन अगर मैं कहूँ इसका निर्मार कहा होता है तो राजज की बात हो गई तो अंसर आपने किलियर कर लिया उसका राजज क्या है उसका राजज क्या है जम्बु कस्मीर में लेकिन यहीं पर ध्यान से सुन लेना, एक नदी है, नदीयों को पढ़ा है लेकिन अभी सिंद नदी नहीं पढ़ी है, इसलिए इसको आप ये नाम नहीं आया है, उस नदी का नाम है जहलम नदी, और जहलम नदी का बहाव का है जम्बू कस्मीर में, और जहलम नदी के गोख पस्मीर में जहलम नदी के द्वारा किस गोखुर जील का निर्मार होता है तो आंसर तो आपको वोड से दिख रहा है कि आप तरंद कहेंगे बूलर जील लेकिन आपके दिमाग में शमर्शिया होगी सहाब ये गोखुर जील क्या है तो मैंने नाम क्लास की सुरुआत में ले ये नदी जब अपनी आदी अमर से उपर निकल जाती है तो ये कहीं कहीं कोई रास़्ता छोड़ेती जैसे धारा नदी की ये थी लेकिन इसने क्या लिए जो बच गया है यहां पानी भरा रहेगा और इस ही एरिया को हम कहते है गोखुर जील, जील का मतलब है वहाँ पानी भरा रहना तो आपसे कहेगा कि गोखुर जील का निर्माण करने के लिए साहयक होता है नीचे लिखा होगा समुद्र, नीचे लिखा होगा नदी, नीचे लिखा होगा हिमानी नीचे लिखा होगा जौला मुखी अंसर नदी क्या बताया है मैंने जो नदी के बले का एक हिस्सा अलग हो जाए और जील का रूप ले ले उसको क्या कहते है गोखुर जील तो आपके पॉइंट सारे किलिए रो गया हूँ मीठे पानी की जील है समझने के लिए सुनिये जीके आएगा न तो जीके में बिस्स के कुछ फैक्ट आते हैं की पॉइंट की बात कर रहा हूँ अगर मैं कहूँ कि बिस्स की सबसे बड़ी बिस्स की सबसे बड़ी किसकी कैसी मीठे पानी की जील जैसे भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील यह हो गई बिस्स की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील आप कमेंट करिए जल्दी बताइए बिस्स की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील कौन सी हो सकती है तो उसका नाम होता है सुपीरियर जील उसका नाम क्या होगा सुपीरियर जील तो दो फैक्ट आपके दिमाग में तुरंद किलियर हो गए कि भाया भारत की सबसे मीठे पानी की सबसे बड़ी जील आंसर बूलर जील दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील आंसर सुपीरियर जील इसमें आपको कोई समश्या नहीं ठीक है ना इतने में कोई समश्या लेकिन ये जील अब भारत का जील के ठीक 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 पड़ रहे हैं भारत का बूगल ठीक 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 पड़ रहे हैं उससे जो भी फैक्ट बन सकते हैं वो मैंने आपको करा दिया इतने में कोई समश्या जो चीज समझ में नहीं है कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर करें अगर चीज़ें समझ में आईए तो एक बार थमसब करें आईए बात करते हैं दूसरी किसी महत्पूर जील के बारे में तो भारत की जील महत्पूर टापिक है और सीधा सीधा मैंने कहा ना ध्यान से सुनो जो PET exam में 10 नंबर का static GK आ रहा है उसमें ये चीजें आपसे सीधी सीधी पूची जा सकती है चाहें वो Google में ले लो चाहें वहाँ क्योंकि जो जील जहां है वो वहाँ है वो बदलने वाली नहीं है और examiner या इसे ही question जादा बनाता है आईए दूसरी महतपूर जील की बात कर रहे है जिस जील का नाम है शांवर जील का नाम है शांवर जील सारे लोग खुश हो गए होंगे ये जील का भी नाम अच्छे से सुने होंगे अगर थोड़ा बहुत पड़े होंगे कि भारत का एक राज्ज है जिसका नाम है राजिस्थान वहाँ जो बड़ी महतपूर जील है जिसका नाम है सांवर जील ठीक है यहाँ से क्या इसका explain हो सकता है तो याद रखेंगे भारत की खारे पानी की बड़ी सबसे बड़ी जील जो कैसे पानी की जील है सबसे बड़ी खारे पानी की जील है उसका नाव है शावर जील दो को जस्ट पहले हमने किया है मीठे पानी की जील मतलब ऐसी जील जिसमें पानी ताजा था ठीक है? मीठे पानी की जील का मतलब यह नहीं है एक जगह है उस जील का निर्माण हुआ उस जील का नाम क्या हो जाएगा सावर जील तो भारत के सबसे बड़ी पानी जील जो जील है उसका नाम कारे पानी की जील है उसका नाम सावर जील है जो कहां है राइस्थान में अच्छा यहीं से मैं एक अच्छा question मनाता हूँ ध्यान से सुनना अगर आपसे पेपर में कोई question कर दे कि भाईया salt city किसे कहते हैं आपसे कह दिया गया कि salt city के रूप में किसको जाना जाता है salt state किसको जाना जाता है देखो सबसे बड़ी नम आप कोई किताब पढ़ेंगे उस प्रकासक का नाम याद नहीं आ रहा है उसकी किताब में ये लिखा है साइद बड़वाल जी है उसमें ये लिखा है कि सावर जील भारत के 60% नमक को बनाने का का मलब भारत में नमक की आपूरती 60% कहां से हो रही है कहां से हो रही है सावर जील से कहां से हो रही है सावर अब वो कहां तक प्रमाड सही है लेकिन जहां तक मुझे पता है वो ये है कि Salt City बोले तो नमक की City किसे कहتे है वो गुजरात को कहते है किताब कह रही है कि सबसे ज़्यादा नमक बनाने का काम कौन करता है सावर जील, हाँ लिकिन ये ध्यान लगना जीलों में सबसे ज्यादा नमक बनाने का काम कौन करती है जीलों में सारी जीलों में सबसे ज्यादा नमक जीलों से माल लीजिए 100 नमक आ रहा है कोई unit माल लो उसका 60 हिस्सा कहां से आता है शावर जील से लेकिन नमक क्या से है सिर्फ जीलों से बनता है समुद्र तटसे भी बनता है और सबसे लंबी समुद्री तटी एरिया किसके पास है गुजरात के पास तो साल्ट सिटी के नाम से जानते हैं किसको गुजरात को लेकिन सबसे बड़ी नमकीन जील जानते हैं किसको सामर जील को पिछले टाइम पे पड़े थे ना नदी नदी वाला टापिक पूचा गया था नमक की नदी किशे कहते हैं तो लूनी नदी को पता है ना आपको अरावली के अरावली परवस्त रेडी के नाग परवस्त से निकलने के बाद कच्छ के रख दलदल में जो खो जाती है उस नदी का नाम बूनी नदी होता वो नमक की नदी है ये नमक की जील है और ये नमक का सहर है उस राज़ी का नाम गुजरात है इतने में किसी को कोई समस्या नहीं ना अचा अगर समस्या नहीं है यहीं मैं एक फेक्ट बता दूँ भाईया बिस्सू बिस्सू की जील बिस् बिसुकी सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन सी हो जाएगी उसका नाम होता है कैस्पियन जिन लोगों को आंसर पता हुआ करें वो तुरंत कमेंट जरूर कर दिया करें हमारी टीम पढ़कर आपको बताएगी आपका अंसर सही है और हमें भी ऐसा लगेगा कोई कौन कितने पानी में है ठीक है कमेंट मैं जरूर पढ़ता हूं तो कमेंट जरूर किया करिए तो बिसुकी सबसे बड़ी खारे पानी की जील का नाम कैस्पियन है लेकिन भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील का नाम शामर जील है नाम सुनेंगे आप बान जील का नाम सुनेंगे Great Salt Lake का नाम सुनेंगे ये बहुत सारी जीले हैं जो नमकीन जीले हैं लेकिन हमें तो दो महतपूर कोश्चन तियार करने थे एक विश्यू का और एक भारत का तो हमने आपको दो महतपूर जीलें पढ़ा दी हैं जिसमें शामर जील भी होगी आईए बात करते हैं फिर तीसरी जील की तीसरी एक बड़ी महतपूर जील और वहाँ भी नमकीन की बात होगी लेकिन नमकीन कौन से वाली खाने वाली नमकीन नहीं वहाँ नमकीन कैसी वो खारी होगी लबडी होगी बात करते हैं उस जील का नाम है चिलका जील, क्या नाम है, चिलका जील, आईए बात करते हैं चिलका जील से, चिलका जील से क्या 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 कोश्चन अपने एक्जाम के लिए बन सकते हैं, तो पहला ही कोश्चन बन सकता है, कि चिलका जील किस राज्ज के समुद्र तट पर इस्थित है, चिलका जील भारत के किस राज्जिके आफसावी के समुद्र तटके दिया है तो भारत आपके दिमाग में आफसन गूमने लगे हैं गुजरात, माराष्ट, गोवा, केरल, करनाटेक, कमिलनाडु, उडिशा, पश्चिमंगार, आंध, पिदेश, इनमें से वो कौन सा राज्ज है जिसके समुद्र तटके किनारे, समुद्री तटके किनारे, एक जील है जिसका नाम है चिलका जील, और एक ची बताओं, समुद्र तटके किनारे है तो ये जील तो कैसी होगी, लबडी जील होगी, तो बताएं, और मैं बताता हूँ, वो चिलका जील, जिस राज्ज के तटपर है, उस राज जिका नाम उडिशा है उसरा जिका नाम क्या है उडिशा है ठीक है याद रखेंगे दोगो ये भी जील कैसी है ये भी कैसी जील है लबडी है कैसी जील है लबडी है कैसी जील है लबडी है जील लोगों को लबडी नहीं समझ में आ रहा है तो ये जील नमकीन है ये जील कैसी ध्यान से सुनो, भारत की, यहां पर मैं आगे लिख देता हूँ, भारत की सबसे लबडिय जील, यह क्या बवाल है, छेत्र फल के आधार पर सबसे बड़ी जील है, जिसका नाम था सावर, है कैसी, खारे पानी की लबडी, लेकिन वो बड़ी है, किसके आधार पर, छेत्र फल सबसे ज्यादा नमकीन है, उस जील का नाम क्या है चिल्का जील, तो दोनों कुश्चन में आप कन्फ्यूज नहीं होंगे, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील, वारत की सबसे लबडी जील, राजिस थां, लेकिन सबसे लबडी जील का राच्ची, उडिशा, इतने जील है, लैगून जील है。 अब लैगून क्या होता? देख़े, इससे पहले मैंने आपको गोखुर बताया था. अब भाया गोखुर है, गोखुर जील का निर्माण करने वाला तत कॉन सा था? नदी, तो वो कैसी हो गही? क्रतिम की अब रोध बन गया जिससे इधर का पानी इधर नहीं आ रहा है है तो ये जो समुद्र का एरिया इस अवरोद के कारण अलग हो गया यहां भी तो पानी भरा रहेगा और पानी हमेशा रुका रहेगा पानी अगर हमेशा रुका रहेगा और जहां पानी भरा रहता है उसको हम कहते हैं क्या जील और वो जो जील बनेगी समुद्र के किसी हिस्से से अलग होकर किसी जील का निर्माड होता है उसको उनकरंसी जील कहते है लैगून जील तो लैगून जील भी कैसी होगी और याद रखना भारत में या दुनिया में कहीं भी लैगून जील का आफसन हो और पूछा जाए कैसी जील है तुरंत आप कहेंगे कैसी होगी लबडी क्योंकि समुद्र क्योंकि शमुद्र के द्वारा ही तो लेगुन जील का निरमाड होता है तो वो जील कैसी होगी लबडी तो भारत की सबसे लबडी जील तो अंसर चिलका जील चिलका जील किस प्रकार की जील है लेगुन जील कैसी जील होती है, प्राकृतिक जील होती है, इतने में किसी को स्मच्चा नहीं होना चाहिए, हाँ ये चीज़ आप रखना, जो उडिसा में चिलका जील है, वह एक मचली के उतपादन के लिए पृषिद है, उस मचली का नाम है, जींगा मचली, उसका नाम क्या होता है जींगा मचली तो पूछा जाए चिलका उडीशा की चिलका जीर किसके उत्पादन के लिए प्रशिद है तो तुरत आपका अंसर हो जाएगा जींगा मचली के उत्पादन के लिए प्रशिद है तो हमने तीन महत्पूर जीले पड़ ली है इसका नाम हो गया एक तीसरी महत्पूर थी जिसका नाम हो गया चिलका तो आप मेरे साब से आप नोट कर रहे होंगा और उम्मीद भी है कि हम पॉइंट आपको बिल्कुल नहीं ने देने की कोशिश कर रहे हैं जिन लोगों ने थ जंग सिर्फ और सिर्फ एक्जाम है और एक्जाम काली फाई करना सवाव इकसी बात है वो आपके लिए किसी जंग को फत्य करने के बराबर है तो आपका हत्यार है पेन कापी और नोट्स उसके सहारे से आईए आंगे बात करते हैं चोथे नम्मर की जील पढ़ते हैं जिस लोग टक जील इस जील का नाम है लोग टक जील तो मेरा कोश्चन यही है आप जितने लोग यहां पढ़ रहे हैं सब लोग जल्दी से बताएं कि लोग टक जील भारत के किस राज्ज में है लोग टक जील भारत के किस राज्ज में है आप जल्दी से आंसर करें मैं करता हू अंसर लोग टक जील भारत के एक पूर्वोत्तर राज्ज में है जिस पूर्वत्तर राज्ज का नाम है मड़ीकू अच्छा मैं यहां पे लिखे दे रहा हूँ आप से पेपर में question आ जाए कि पूर्वोत्तर राज्ज की सबसे बड़ी जील पूर्वतर राज्य के सबसे बड़ी जील पूर्वतर राज्य की सबसे बड़ी जील तो आंसर आपका हो जाएगा लोक्टक जील वो भारत के किस राज्य में है तो वो भारत के मड़ीपूर राज्य में है मड़ीपूर आपको पता होता है मड़ीपूर कहा होता है तो मड़ीपूर विल्कुल जब आप मयमार उधर चलेंगे ना औरणाचल प्रदेस नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो जो मयमार से सटा हुआ होता है उसको क्या कहते हैं बाद में मैब लगाएंगे उसको क्या कहते है मड़ीपूर तो मड़ीपुर रज्ज की एक जील है जिसका नाम है लोकटक जील इसमें आपको किशी को समझचा नहीं होनी चाहिए यह बेसिक सब फैक्ट है अच्छा इसकी मैं डिटेल क्या दे सकता हूँ आपको अच्छा यहां से एक बहुत बहतरीन कोश्चन बनता है जहां से सुनना यह जो जील है वो दुनिया की एक मात्र तैरती जील है कैसी जील दुनिया की एक मात्र तैरती हुई जील आपके पेपर में कोश्चन कर दिया जाए कि वो बताओ भीया भारत में है लेकिन दुनिया की बिस्सुकी एक मात्र ऐसी जील जो तैरती हुई प्रतीत होती है उस जील का नाम लोक्टक जील है उस जील का नाम क्या है लोक्टक जील है हो जाएगा यहीं जो लोक्टक जील है इसका मतलब है यह कैसी जील है तैरती हुई जील है इसी के ऊपर भारत का ए विकमात तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान जो की लोक्टक जील पर इस्थित है उसका नाम कमेंट करिए तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान उसका नाम क्या है मैंने आप से पूँचा है और वो है कहां ये पक्की बात है वो मड़ी काबुल लाम जाओ भारत का एक मात तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान नेशनल पार्क जो तैरता हुआ राश्टी उद्ध्यान है उसका नाम होता है काबुल लाम जाओ किताब में कैबुल लाम जाओ भी कहीं कहीं लिखा तो कन्फ्यूज नहीं हो ना आपके याद करने के परियापत है काबुल लाम जाओ कहा है लोग टक जील पर है राज पूछाया तो मडिपूर में है याद रखने वाली बात यह बेटा यहां जो काबुल लाम जाओ है यह अपको नेशनल पार्क जीव अब्यारन किसी ने किसी एक पर्टिकुलिर जीव के लिए पृशिद होते हैं जैसे काजी रंगा एक सिंग वाले गेंडे के लिए पृशिद है दुदबा टाइगर इतने में आपको कोई समस्या नहीं न तो लोग्टक जील से कोश्चन केभिए रोगया पूर्वत्र वारत की सबसे बड़ी जील का नाम आइरो अजय पहले कभी पढ़ाओ यह पहले कभी पढ़ाओ नहीं तो मैं बताने क्यों कोशिश करता हूँ अगर थोड़ी बहुत किताबे बढ़ोगे तो ये चीजें जो फैक्ट के रूप में मैं लाता हूँ वो आपको आसानी से मिल जाएंगे तो जा नहीं पाओगे पैदल जब जा नहीं जा पाओगे तो वहां गुमाने के लिए कुछ होगा तो ध्यान से सुनो काबुल लाम जाओ में जो तैरते हुए घर मिलते हैं लोगों को गुमाने के लिए उन घरों को सीधा लिख दूँ तैरते हुए घर तैरते हुए घर मिलते हैं कहां काबुल लाम जाओ में उनको क्या कहा जाता है याद रखना उनको फुंडी कहा जाता है क्या कहा जाता है फुंडी तो फुंडी क्या है आपसे paper में question आए फुंडी क्या है ठिक टाक paper दोगे यूपी टेट वाले ध्यान से सुनो अगर यूपी टेट वाला यहां कोई जुड़ा हुआ है तो पर्या वरण में आवास एक chapter होता वहां से question आता है फुंडी क्या है तो तैरते हुए घर जो कहां मिलते हैं जो मडीपूर में मिलते हैं किस राष्टी उत्यान में काबुल लाम जाओ में यहां तक बात कि अच्छा मैं थोड़ा और detail देता हूं आप यहां लिखता हूं चीजें समझ लेना आपने डल जील का नाम सुना मैंने सबसे पहली वाली ज तो डाउनलोड करेंगे यह डल जील के बारे में विक्कीपीडिया पे जाकर पढ़ने की कोशिश करेंगे जंबू कस्मी में है डल जील जो लोग घूमने जाते हैं वहां आपने देखा होगा एक चीज चलती है नाव पे घर बना होता है जिसको कहा जाता है हाउसबोट क्य अगर थोड़ा बहुत बढ़ा हो तो पता होगा और उस हाउसबोट को क्या कहा जाता है शिकारा क्या कहा जाता है शिकारा यह हाउसबोट क्या है किसी जील में नाव चल लए उसके उपर घर है परेटक लोग उसको किराय पे लेकर उसमें रहते हैं और आनंद लेते हैं वो houseboat को सिकारा कहते हैं वो कहां कि सब कहां है ये विवस्ता तो जम्बू कस्मीर में जील का नाम डल जील है बिल्कुल उसी की तरह fundi नामक houseboat कहले या तेरते हुए घर कहले तो कहां है वो घर जो है काबुल लाम जाओ में और काबुल लाम जाओ से जो हम जील रिलेट करके पढ़ रहे है उसका नाम कहा है लोक टक जील मेरे हिसाफ से आपको विल्कुल किलियर हो गया होगा लोक टक जील कहा है तो तरुन्त आंसर आपका हो जाएगा मड़ीपूर में पूरवत्तर भारत की सबसे बड़ी जील है हो जाएगा एक मात तैरती हुई जील है इससे ज्यादा कोश्चन लोक टक जील से आपके पेपर में नहीं बनेंगे तो चीज़ों को नोट करिए इसके इंसाट लीजिए चीज़ें अगर पसंद ना है तो अच्छे अच्छे कमेंट करिए और वीडियो को लाइक जरूर किया करिए लोगों तक पहुचाईए आईए थोड़ी बात और आंगे करते हैं इस जील को पढ़ने के बाद चीज़ें नोट हो गई होगी अगर नोट नहीं हुई है तो दोबारां से देखिए शुरू करिए तो बात करते हैं अंगली एक जील जिसका नाम होता है जिसका नाम होता है कोलेरू जील तो जिसका नाम होता है कोलेरू जील इससे ज़्यादा डिटेल नहीं होती है जल्दी से बात खतम करते हैं और हो जाएगा कोलेरू जील तो आप से पेपर में पूछा जाएगा भईया कोलेरू जील का है तो कोलेरू जील का है तो याद रखना कि आंदर पृदेश में कृष्णा और गोदावरी का जो डिल्टा बनता है जाके उसके बीच में एक जील का निर्माड होता है जिसको हम कहते है कोलेरू आईए बात करते हैं लिख लीजिए आईए पूछा जाएगा किस राज्ज में है तो आंदर पृदेश में किस नदी पर कृष्णा नदी और गोदावरी गोदावरी पता है पढ़ाई है न नदीया कमेंट करके बताओ गोदावरी का उद्गम स्थल कहा है तो आंदर पिदेश और गोदावरी नदी आंदर पिदेश में गोदावरी और कश्णा नदी के मोहाने पर बनने वाली एक जील है और ये जील जो होती है बेटा नदी बना रही है तो नदी का पानी तो आपको पता है तो कैसी जील है ताजे पानी की जील होती है ये जो जील है कोलेरू जील ये ताजे पानी की जील है इसका जो संबंदित रज्ज है वो कौन सा है आंधुपिदेस है तो हम लोगों ने पढ़ लिया क्या तो हमने आपको पढ़ लिया कोलेरु जील कोलेरु जील से जयाता question नहीं बनते आईए एक और महत पूर, मैं उन जीलों की बात करूँ बाकी आपको भी बहुत सारी जीले पढ़नी पढ़ेंगी टेलीग्राम, गुरूप है न केयर पॉइंट क्लासिस का, जो लोग जुड़े नहीं है वो उसमें जुड़िये, हम उसमें जीलों का एक पूरा पेडियाप डाल देंगे, इन फ्यूचर, ठीक है, उसको पढ़िये, लेकिन जो महतपूर है, जहां से कोश्चन बिस्तार से बन सकता है, उस जील का नाम होता है, बैमनाद जील, जील लोगों ने जील का चैप्टर पढ़ा है, जल्दी से बताएं, आपके जहर में, आपके दिमाग में बैमनाद जील से क्या-क्या पॉइंट आ रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताईए बैमनाद जील, उससे पहले मैं और अंसर हो जाएगा केरल तो बिमनाद जील जो है वो का है केरल के तट पर किस प्रकार की जील है तो यह फैक्ट नुख लो खारे पानी की जील है का है केरल में है इस नदी जील का नाम किया बिमनाद इसका क्या विस्तार हो सकता है इसका क्या विस्तार हो सकता है इसका विस्तार ये हो सकता है आप से पूछा जाए भारत में बेलिंग्टन दीप किस राज्ज में इस्तित है भारत में बेलिंग्टन दीप अगर मैं कहूं लिखूं वेलिंग्टन वेलिंग्टन द्वीब पेपर में पूछा जाए वेलिंग्टन द्वीब भारत के किस राज्य में है तो आपका आंसर तुरंद हो जाएगा केरल में ठीक है तो जो जील है जिसका नाम है बेमनाद जील उसी जील पर इस्तित है एक द्वीब जिसका नाम क्या है बेलेंग्टन दीब कोई दिकत नहीं ना केरल के तटपर है मतलब समुद्रशे बन रही है तो फिर कैसी हो जाएगी खारे पानी की चीज़ और बेलेंग्टन दीब मैंने यहां पढ़ाने की कोशिस क्योंकि ध्यान से सुनो केरल वो राज्ज है आपने एक इस्तिवहार को पढ़ेंगे यह होता है ना चेप्टर अपने में इस्तिवहार का नाम है ओडम आपसे कोई कहते हैं कि ओडम एक उत्सब है ओडम उत्सब किस राज्ज में मनाया जाता है तो तुरंत आपका अंसर क्या होगा केरल में ठीक है और जिल लोगों ने थोड़ा पड़ा है कि ओडम में जो होता है वहां नौका दोड होती है क्या होती है नौका दोड केरल में एक उत्सब मनाया जाता है बार्शिक उत्सब है जिसका नाम है ओडम ठीक है और वहां होती है नौका दोड तो केरल राज्ज में नौकायन जो प्रतियोगताएं होती है जो न अंशर बेमनाद जील, पॉइंट के लिए, बेमनाद एक प्राकृतिक जील है, और जो खारे पानी की जील है, अगर आपसे पेपर में कोई कोश्चन कर दे, कि भारत की सबसे लंबी, सबसे लंबी जील, देखो, बड़ी अलग बात है, छेतफल चारोत हो, छेतफल का मतलब ल लंबाई कुड़ाई, उसके इसाबसे बात करूँ, आकार के इसाबसे बात करूँ, तो सांवर हो जाएगा, भुलोर हो जाएगा, अलग बात है, लेकिन, लंबाई के दृष्टे कोऊण से, सबसे ज़्यादः लंबाई की दरेश्टे कोउंट से आंसर, बेमनाद।, नमबर ये अच्छे से नोट के लेना कोश्चन बनता है उसका नाम होता है बैमनात जीर यहां तक कोई दिखका केरल वही राज्ज है केरल में अगर मैं बात करूं तो यहीं पर अश्ट मुदी जील भी है सिदा सिदा आ जाए कि केरल में और कौन सी जील है तो इसके अलावा अश्ट मुदी जील भी कहा है केरल में तो इतनी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी इतनी चीज़ें समझ आ जाने के बाद आईए थोड़ी बार जल्दी से और करते हैं थोड़ा थोड़ा है और आप लोग तो घर पे बढ़िया से एयर फोन लगाओ और पढ़िए और हम लोगों को यहां क्लास में पंखा चलता नहीं है तो गर्मी लगती है लेकिन आईए बात करते हैं एक और जिल जल्दी से पुली कट जील कुंसा पुली कट जील और जुड़े रहेंगे आप लोग अंत तक देखा करिए क्योंकि यहां फालतू की चीज़ें विल्कुल न लेकिन अभी क्या है हमें पढ़ाना है सिर्फ और यह इसलिए पढ़ाना है कि लॉगडाउन लगा हुआ था सारे लोग जुड़ने पा रहे तो लोगों के लिए जो हमसे जुड़े हुए थे उनकी शफलता के लिए सिर्फ यह चीज़ें चल नहीं है तो एक जील है जिसका लेकुन जील है वो सकता है भूगोल का आप जीके के पॉर्शन में भूगोल सब्जेक्ट से क्वेश्चन आ गया और पूच दिया गया निमलिखित में कौन सी जील लेकुन जील है तो आप तुरंत पकड़ की ही तो पताएंगे वही जील का नाम लेंगे जो जील समुद्र तटके एरिया के किनारे होगा क्योंकि समुद्र से अलग होने के बाद ही तो लेकुन जील मा लीजे आगया रामगड ताल जील क्या लेकुन जील है तो आपको पता होना जील रामगड ताल जील का है उत्तर पिदेस में और उत्तर पिदेस की सीमा क्या समुद्री शीमा है तो नहीं है तो क्या वहाँ लेगून जील हो सकती है अंसर नहीं होगा लेगून जील वहीं हो सकती है या तो अडिशा में या पश्चिप मंगाल में आनपितेज में या तमिलाड़ो में या केरल में या करनाटक में या मारश्ट में या गुवा में या गुजरात में इसके लेगुन कोई हो नहीं सकती है कि आपके पेपर में लेगुन ना लिखे वो नाम लिख दे अनूप जील क्या लिख दिया अनूप जील और यह चीजाँ आपको ध्यान देनी पड़ेंगी लेगुन जील का दूसरा नाम इंदी में कहे दे եै या कुछ भी दे है लेगुन जील का नाम अनूप जील भी होता है तो पुलिकट जील एक अनूप जील है या जिसको कहें एक लेगुन जील है इसमें कोई समस्चा नहीं ना और लेगुन जील का मतलब क्या होता है लेगुन जील का मतलब जो समुद्र के से अलग हुई हो उसको हम लेगूल जील कहते हैं तो पुलिकर जील हो जाने के बाद तो महत्पूड एक जील थी जिसका नम था पुलिकर आईए एक जील की चर्चा यहीं पर कर लेते हैं उस जील का नाम है लोनार जील जील का नाम क्या है और बड़ा अच्छा कोश्चन बनता है यहां से लोनार जील, बताएं आप लोग की लोनार जील के बारे में आप लोग क्या जानते हैं लोनार जील है कहाँ तो लोनार जील जो है वो भाईया है महाराष्ट में तो महाराष्ट में है महराष्ट वह जिसका नाम है लोनार जी इसको पढ़ते समय आपके दिमाग में और यहां से कोश्चन एक बहुत अच्छा बनता है ध्यान से सुनो मैंने कहा कुछ जीलों का निर्माड मानब के दोरा होता है अभी मैं दो-तीन बता गूँगा जिसको हम करते हैं जील कहेंगे कुछ जीलों के दोरा निर्माड बागी जीलों का निर्माड प्रकरत के दोरा होता है गाड के दोरा तो गाड के दोरा बनाएगी चीज़ें जैसे महली जीजे कहिए नदी तो गोखुर जील का निर्माड नदीश हुआ लेगुन जील, तो उसका निर्मान किसे हुआ, किसे हुआ, समुद्से तो भी नैच्रल हो गया, कभी-कभी ब्रह्मान्द में एक घटना होती है, जिसको पहते हैं उलका पिंड का गिरना, या फिर जोला मुखी का भी स्पोर्ट हो ना और जोला मुखी का भी स्पोर्ट हो या फिर उलका पिंड गिरे माल लीजे कोई उलका पिंड प्रत्वी के किसी हिस्से पर गिरा और जहां गिरेगा वहां बहुत बड़ा गड़ा हो जाएगा और उस गट्डे में पानी भर जाए तो वो भी एक जील बन जाएगी यह माल लीजिये कि कोई परवत है कोई परवत है यूँ करके नीचे से लाबा उपर की और चला तो स्वाविक से लाबा गरम होता है तो लाबा जब चलेगा जब निकलेगा तो बाहर की और बहेगा बाहर की और बहेगा कुछ समय के बाद जो अला मुखी ठंडा हो गया तो ये वाला जो हिस्सा है वो किसका रूप ले लेगा चटान का रूप ले लेगा लेकिन जो ये जौला मुखी का मुखाना है ये क्या है जौला मुखी का मुखाना जिस मुख से क्या निकलना है नीचे से उपर की ओर लावा निकलना है इसको मुखाना कहते है और भूगोल में इसी मुखाने को क्रेटर कहते हैं क्या कहते हैं क्रेटर तो कुछ समय के बाद यह मोहाने के इधर इधर चटान जम गई, बीच का यह खाली एरिया रहे गया, अगर इसमें पानी भर दिया जाए, तो यह पानी कहां बरा है, मोहाने में, यह भूगोल के अमसार पानी कहां बरा है, क्रेटर में, तो ऐसी जील, जो जौला मुखी के मोह क्रेटर जील, सीधा सीधा क्वेश्चन, जोला मुखी के मोहाने पर बनने वाली जील को क्या कहते हैं, क्रेटर जील, तो लोनार जील भारत की कैसी जील है, तो आंसर आपका हो जाएगा, क्रेटर जील है, तो भारत की एकमात क्रेटर जील, आंसर लोनार जील, किस रज में ह चिल मुख्र आंसर चिल का जिल भारत की सबसे वड़ी मीठे पानी तो निग आसल बूलर जिल को करा निदयागा. उस map का आप map लगाईए आदे बोड में आप map लगाईए और जैसा कि map आपको दिख रहा होगा हमने आपको देखो उपर जम्मू कस्मीर राज्ज में सबसे किनारे बुलर जील दिखाने की कोसिश किये और बुलर चील को कहते है सबसे मीठी जील है ना किलियर है ना आप भी इतनी कांपी में हैं इसे map मेंटेन करिए और इनको करिए माफ देखने से क्या है देखो तीन-चार पन्ने में आप नॉट्स बनायोगे अगर map में एकी पन्ने में वह सारी चीज़ें जो आप तीन पन्ने में लिखेऊ एक बार देखने के एक बार पढ़ने के वाद जबात इसलिए मैप्से पढ़ा जाता है. वहीं हमने जम्मु कस्में डल जील बताई है, डल जील बही है, ج moral है, जिकारा के प्रशिद हैं किस Bryant के. उसके अलावा फिर मैं राईस्थान, नीचे की तरफ आ गाता हूं, मैंने सांबर जील लिखा है, उसके नीचे मैंने राइस्तान लिखने की कोशिश किये आये महराष्ट की लोनार जील अभी आपको पढ़ाई है लोनार जील से आपको पता है कि लोनार जील भारत की एक मत क्रिटर जील है उसके बाद मैंने बेमनाद, बेमनाद से याद रखेंगे केरल में है, समुत तट में है, लेगून जीले और भारत की सबसे लंबी है, लंबाई के दर्श्मूर, उसी के नीचे अश्टमुदी बनाने की कोशिस की है, अश्टमुदी बना दिया, ठीक है, आए, ऊपर मैंने सिक्कम में एक जील दे दी, इसका नाम सेंगुमो जीले, इसकी डिट्ल मैंने नहीं कराई और बहुत सारी जीले है, इसकी डिटिल नहीं कराई है, आइए फिर पुरवत्तर राज् Britts अ सीमा पर इस्तित है, जिस जील का नाम पुलिकट जील है तो आपके दिमाग में आपके जहल में हमेशा के लिए चीज़ फीड हो जानी चाहिए कौन सी जील का है उसकी क्या विसेस्ता है तो इतनी चीज़ें कर लेने के बाद आईए एक मिनट और आपका खराब करता हूँ खराब नहीं करता हूँ आपको लिए एक मिनट में बहुत ही महतपूर जानकारी देने वाला हूँ तो लास्ट में दो मिनट और रुकिए सारी चीज़ें आपकी हो जाएगी कुछ चीज़ें मैं अलग से लिखी हैं वो चीज़ आप कर लीजी यह तो मैंने कुछ महतपूर फॉइंट लिखे थे अच्छा मैं यहां से कुछ फैक्ट के रूप में लिखता हूँ भारत में एक ऐसी जील है जिसको मनो कामना पूर जील कहते हैं जल्दी से कमेंट करके आप लोग बताईए किस जील को मनों कामना पूर्ट जील कहते हैं भारत में ठीक है अच्छा अंगला फैक्ट में एक बनाता हूँ बिसुकी बिसुकी सबसे प्रदूशित यह क्वेश्चन आये हुए है घटना चक्र की अगर बैकीर पेपर की कोई किताब हो तो वहां से क्वेश्चन मिलते हैं बिसुकी सबसे प्रदूशित जील आंसर करें बिसुकी सबसे प्रदूशित जील जिसको आंसर मालू है आप कमेंट बाक्स में कमेंट करिए तो बिसुकी सबसे प्रदूशित जील जो है वो बताईए इसके अलाबा अंगला फैक्ट लिखता हूँ पाँच फूलों वाली जी पांच फूलों वाली जील या इसी को कहते हैं विभिन रंग वाली जील या इसी को कहते हैं पवित्र जील कौन सी जील है नाम बताईए यह भारत में नहीं है दुनिया के किसी हिस्से में है बताएं आप जली ली कमेंट करें तीन कोश्चन का अंसर करें यह मनोकामना पूर ज जिल की बात करूँ तो यह भारत के सिक्किम राज्य में है जिसको हम कहते हैं खेचे सबसे पदूसित जील इस जील का नाम होता है कराचिल जील इस जील का नाम होता है कराचिल जील और ये जील भारत के दुनिया के किस देश में है तो उसी देश में है वो देश जो एसिया में भी है और यूरोप में भी है उसका नाम भूस है उस जील का नाम कराचिल जील पांच फूलो वाली जील या बिभिन रंगों वाली जील या कहते हैं पवित्र जील इस जील का नाम है बुछुआ जील इस जील का नाम है बुछुआ जील बुछुआ जील बुछुआ जील भारत में नहीं है भारत के पडोसी चोटे चीन के पास है उसका नाम है बुछुआ जीर ठीक है तो यह कुछ मैंने फैक्ट बता दिये आच्छा मैं भारत यहीं पर मैं इतनी चीज नोट कर लो इतनी चीज नोट करने को जल्ली से मैं एक फैक्ट और कराए दे रहा हूं यह तो मैंने इसे नाम बता दिये आप तीन महत्पूर पाइंट के रूप में इसको उत्तरप्रदेस जब पढ़ेंगे तो अलग से पढ़ा देंगे। ध ặ्यान से सुनना अगर मैं उत्तरप्रदेस की बात किरो उत्तरप्रदेस की जील होती है कीठ्धम जीलॉबॉबॉ उत्तरप्रदेस ज्यान से सुनना अगर मैं उत्तर पिदेश की बात करो तो उत्तर पिदेश की जील होती है कीठम कीठम जील उत्तर पिदेश की कीठम जील का नाम तो यह कहां से होती है इटावा इतावा में उत्तरपदेस के इतावा सहर में जान लाइन सफारी है वहां कीठम या कीठम जील होती है अगर आपसे कोई कह दे इतावजा जील और करेला जील कहा होती है लखनू इटाउजा और करेला करेला खाया जाता है नवामों की नगरी नजाकत का सहर लखनों में होती है ठीक है इटाउजा और करेला जिल कहा होती है लखनों में अगर मैं कहा दू रामगर ताल और चिलुआ ताल ताल लगा दो, ये भही है जहां गोरक नाथ का पीठ है, जहांके उतरपदेश के मुक्भ मंतरी, मुक्भ मंतरी योगी आधितना जहां से संबन्दित है जहां नाग संपरदाय का मुख मठ है उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला, जिसके बाद बिहार सुरू हो जाता है, उस जिला का नाम होता है, बलिया, उस जिला का नाम बलिया, सुरात आल पच्छी बिहार भी है, सुरात आल पच्छी बिहार किस जिले में है, तो आइशर क्या हो जागा वलिया, तो उत्तर पदेश की कुछ महतपूर जीलें ये थी, मैंने आपको सारी चीज़ें कराती है, जो जो महतपूर मुझे लगा, मैंने आपको कराने की कोशिश की है, तो आपको ये जनकारी कैसे लिए कमेंट बाक्स में एक बार जरूर बता द जोड़ते रहिए, मेरे वीडियो जो इडियो या क्लास का लिंक मिलता है, इसको एक बार सेर्जलूर करा करिए, लोगों को जोड़ते रहिए, पढदे रहिए, मसत रहिए, वेस्त रहिए, मिलेंगे फिर फिर न क्लास के साथ, तब तक के लिए शुबरा धृक्न देट जि